नमस्कार विद्यार्ज मीत्रों कैसे हो मजे में हो रहा है चली कक्सा तीसरी में आज हम आगेक इकाई पढ़नी जा रहे है इकाई पढ़नी से पहले आप लोग को याद कर दू जबाप पढ़ाई करना यह समझो करित करित मा तम्हें बनमा दाख चुप पहला तो आपड़ा स जे तो तम्हें गुजरातियां बोलो चुए एकड़ा अन्य एउज हिंदी मा आजे आपने सो सिखी सु नव पार्ट चे इकाई नम्मर दस जीसका नाम है जबसे पहला किताब कोलो कोली किताब आओ किंती सिखे पंड़ा नम्मर छोबिस दस मों पार्ट चे आओ किंती सिख नला है बोलावेश tutto की हिंदी मा लगता सब्दमा हाँ आन्य एक अट बनने मा किंती न बोलाए आंनय किंती न लगखाई यह आते आपनेसी सिखहे सु चली सबसे पहले दीखो एक उंक में लिखाए उसके सामने क्या लिखाए सब्दमें एक दो दो तीन तीन 4 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 समद लो कि 9 कैसे लिखा है 8 कैसे लिखा है 6 कैसे लिखा है ठीके आंक और सब्दा दोले में बताया गया आपको खास तो याद देखना होगा कि सब्दा में हम कैसे लिखा जाता है और कौन सा स्वर और विंजन का उपयो करके सब्द पूरा बनता है उसके बाद देखो ग्यारह कैसे लिखाए? ग्यारह उसके बाद क्या लगा? बारह ग्यारह ग्यारह ने गुजरती माज़ो कहे अग ग्यारह लगते हैं यहाँ पर हो लगता है उसके बाद देखो बारह तेरह चौदह पंदह हो ठीक है उसके बाद सामने वाले में देखें है ना सामने में सोला हो शेत्रह अठारह उन्नेस बीस वीस तुजी आपड़े हैं जोई जो किया अब देखते आगे क्या मोड़ाता है 21 या नहीं आपड़े गुजराती मां सो कहें 21 अन्य इंदे मां सो कहें 21 उसके बाद देखो बाइस, देईस, चाबिस, पत्चिस, चाबिस, सताइस